आज हम बात करेंगे चिया सीड्स के ऊपर। नमस्कार, मैं doctor Deepika Kohli, I am a clinical nutritionist. आज हम बात करेंगे चिया सीड्स के ऊपर। काफ़ी लोग ये बोलते हैं चिया सीड्स पी लें, कई लोग वेट लॉस के लिए जो पेशेंट्स बहुत ज़्यादा कंसर्न रहते हैं, weight watchers patients chia seeds के बारे में जानकारी बहुत ज़्यादा जानना चाहते हैं। तो आज हमने सोचा कि चिया सीड्स के बारे में ही बात करते हैं। तो चिया सीड्स क्या हैं, इनको कैसे प्रयोग करना है? जैसे कि हम लोगों को नहीं पता है, मैंने अपने पेशेंट्स में देखा है वो ऐसे ही चिया सीड्स को यूज़ कर लेते हैं, उसका पानी पी लेते हैं, सोक करके पी लेते हैं, या फिर ऐसे ही खा लेते हैं just like another seeds. But मैं ये कहना चाहूँगी it is a very very good high fibre seeds. इसमें सॉल्युबल फाइबर बहुत अच्छा है, पर इसको हमें हमेशा सोक करके ही लेना है। हम ऐसे ही इसको अदर सीड्स की जैसे नहीं खा सकते हैं, जैसे कि हम पंपकिन सीड्स वगैरह या सेसमे सीड्स खाते हैं। इसको हमेशा हमें दो से चार घंटे भिगो के लेना होता है। ये बहुत ही न्यूट्रिएंट डेंस सीड्स होती हैं, इसमें सॉल्युबल फाइबर बहुत अच्छा होता है। सॉल्युबल फाइबर अच्छा होने की वजह से ये डायबिटिक पेशेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा है, क्योंकि सॉल्युबल फाइबर हमारा शुगर स्पाइक नहीं करता। ये स्लो रिलीज शुगर, जैसे स्लो रिलीज शुगर, तो हमारा शुगर स्पाइक नहीं होगा। और जो भी चीज़ें हमारे डाइट में शुगर स्पाइक नहीं करती हैं वो हमारा ब्लड शुगर भी कंट्रोल कर रखती हैं और हमारा वेट भी मेंटेन रखती हैं। तो इसके लिए हम चिया सीड्स को बहुत ही, इसलिए हम बोलते हैं कि वेट लॉस में मदद करता है, क्योंकि ये फाइबर अच्छा होने की वजह से लॉन्ग सटाइटी देता है, हमारा बहुत देर तक पेट भरा रहता है। इसलिए हम, ऐसा नहीं है कि, कि चिया सीड्स कोई वेट लॉस की मेडिसिन है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। This is a myth. It is fibre dense, it is nutrient dense, इसलिए हम इसको वेट लॉस में मदद कर, मिलता है हमें, इसलिए क्योंकि लॉन्ग सटाइटी देता है, हाई फाइबर है। हाई फाइबर के साथ साथ इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स हैं। It is rich in antioxidants, calcium अच्छा है, मैग्नीशियम अच्छा है इसमें, पोटेशियम अच्छा है इसमें, विटामिन ई है, फुल ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स। तो हम लोग इसको न्यूट्रिएंट डेंस इसीलिए बोलते हैं चिया सीड्स को। अब मैं बात करूंगी कि हमें कैसे प्रयोग में लाना है, बहुत अच्छी डिशेज हम चिया सीड से कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले मैं शेक्स बोलती हूँ। ब्रेकफास्ट में अगर हम अगर हम अपना दिन की शुरुआत एक हेल्दी ब्रेकफास्ट जो कि न्यूट्रिएंट डेंस है, साथ ही हमारा वजन भी कम करने में मदद करे, तो वो क्या नाश्ता होगा? चिया मिल्क शेक या चिया मिल्क पॉरेज। कैसे बनेगा? तीन से चार घंटे हम भिगो दें। जैसे हमें नौ बजे करना है नाश्ता अपना, तो हम साढ़े छः छः बजे भिगो दें, या हम बहुत अर्ली ब्रेकफास्ट करते हैं तो हम रात भर भी भिगो के रख सकते हैं। दूध में भिगो के रखें और दही में भी भिगो के रख सकते हैं, पानी में भी भिगो के रख सकते हैं इसको। अगर हमें दलिया बनाना है तो दूध में भिगो के रख दें, उसी दूध को अगर गर्म खाना है तो बॉईल कर लें along with the chia seeds. Chia seeds को कहीं थ्रो नहीं करना, माइंड दिस, कोई सीव नहीं करना है उसको, उसी के समेत हम उसको बॉईल कर लें। और उसमें नट्स हैं, किशमिश हैं, मखाने हैं, ये सब भी डाल सकते हैं। या फिर हम बनाना शेक बना रहे हैं, चीकू शेक बना रहे हैं, स्ट्रॉबेरी शेक बना रहे हैं, उसमें हम ये अपना सोक्ड जो चिया मिल्क है वो डाल दें। और हम इसी को चिया पुडिंग में भी के रूप में भी ले सकते हैं, जैसे हम लस्सी के रूप में भी ले सकते हैं। लस्सी में हम सोक चिया सीड्स डाल दें तो बहुत ही अच्छा फिलिंग नाश्ता हो जाएगा। इसके अलावा हमें और कुछ नहीं खाना है नाश्ते में, हम वेट भी वॉच कर रहे हैं ना, तो हमारा ये हेल्दी ब्रेकफास्ट होगा। अगर हमें नाश्ते में नहीं लेना है तो हम इसे डिनर में भी ले लिया जा सकता है। लंच मैं चाहूंगी आप लोग सब बहुत ही अच्छा high fibre, high protein, full of complex carbohydrates अच्छा लंच करें। और अगर हम डाइजेशन की बात करें तो चिया सीड्स बहुत ही लाभदायक है हमारे डाइजेस्टिव प्रोसेस को हेल्दी करने के लिए। Thank you.